अगर आप लोग ओनर नाइन लाइट या तो फिर ओनर नाइन ने यूज़ करते हो तो आज की ये विडियो जरूर देखिए हो सकता है इससे आपके फोन की परफॉर्मेंस, चार्जिंग स्पीड या तो फिर लैगिंग है वो सब भी ठीक हो जाए फोन की ये स्पीड अभी कम चल रही है तो वो भी सई हो जाए और चार्जिंग स्पीड बहुत जादा है तो वो भी ठीक हो जाए और ये जो बैटरी ड्रेनिंग इशू है वो भी ठीक हो जाए जैसे कि आप लोगों को अभी पता है अभी हमारे Honor 9 Lite या तो फिर Honor 9 In दोनों स्मार्टफोन पे EMUI 9 रन कर रहा है और अभी जो अपडेट्स इस डिवाइस में आ रहा है दोनों डिवाइस के लिए वो quarterly हमें देखने को मिल रहा है Honor 9 Lite या तो फिर Honor 9 In बे इसके अलाबा भी बहुत सारे ऐसे हुआबे के स्मार्टफोन से हैं जहां पे quarterly update मिलते हैं तीन महीने पे update मिलते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं दो ही डिवाइस को टार्गेट कर रहा हूँ Honor 9 Lite और Honor 9 In तो जैसा कि आप लोगों को पता है गाइस मैं Honor 9 Lite और Honor 9 In पे बहुत सारे वीडियो बना रखा हूँ और बहुत सारे problems मैंने आप लोगों के solve करी है Honor 9 Lite और Honor 9 In को लेकर तो अभी मैं आपको suggest करना चाहूंगा कि Honor 9 Lite में जो EMUI 9 रन कर रहा है आप उसे rollback करके EMUI 8 करवा लें देखिए EMUI 8 में हमें कुछ भी problems ज्यादा देखने को नहीं मिल रही थी हाला कि problems तो मिलती थी ऐसा नहीं कि problems नहीं थी लेकिन EMUI 9 में हमें ज्यादा problem देखने को मिल रही है जैसे फोन की और फोन है यह Realme 3 Pro तो यह मेरा primary phone है और Honor 9 Lite से मैं सिरा विडियो बनाता हूं यह जो विडियो बन रही है वो Honor 9 Lite से बन रही है तो मुझे भी बहुत सारी problem सभी देखने को मिल रही है मेरा जो फोन है वो न्यू फोन है लेकिन फिर भी यहाँ पी मुझे charging problem और battery draining issue मिल रही है बैटरी बहुत जल्द खतम हो जा रही है तो यह मुझे problem लगा अब किनी को यह लूट होगा कि EMUI 9 में हमें बहुत ज्यादा feature मिलते हैं और EMUI 8 में हमें कम feature मिलता है तो देखो यार ऐसा नहीं है सबसे पहली बात कि EMUI 9 में कुछ features को हटा लिया गया है जैसे game mode पहले जैसा अभी बर्क नहीं कर रहा हाला कि सभी को game mode जो game असिस्टेंट था वो नहीं सॉर लेकिन उसका भी alternate solution मैंने आपको बता रखा है दूसरी वीडियो में इससे हमारा अच्छा EMUI 8 ही है अब देख लिजिए EMUI 9 में हमें ना तो slow-mo मिला ना है यहां पर wifi का feature मिला तो यह सब के लिए hardware specification थोड़ा ज्यादा चाहिए और hardware support नहीं करता है तो अब इस phone में जो भी updates इस आती है उससे तो हमें कोई नया feature मिलता नहीं है बस security patch का update हमें मिल जाता है तो इसलिए मेरी suggestion यही है कि आप लोग अपने आप हुबाबे या तो फिर और के किसी भी smartphone को downgrade कर सकते हो पिछले वर्जन में जा सकते हो जो तरीका अभी मैं आपको बताने वाला हूं अगर आप अपने phone को rollback करना चाहते हो तो यहाँ पे सबसे पहली जो चीज है वो यह है कि आपके phone की बैटरी है वो कम से कम होनी चाहिए 50% तो आप अपने phone की बैटरी को कम से कम 50% चार्ज कर ले और दूसरी जो चीज है वो यह है कि आपके phone का internal storage कम से कम 3GB खाली होनी चाह सर्च बार में आप सर्च करेंगे । सबसे पहले नंबर पर करने के बाद आपके सामने वह सारे options का यहां सहा अपको suspension आय। यहां पे सबसे पहला यह आपको इसे एनेबल रखना है आप इसे एनेबल रख दीजिए अब आपके फोन का काम पूरा होता है तो आप अपने फोन को साइड में रखिए और फिर इसके बाद आप अपने फोन आप अपने लैप्टॉप या तो फिर केंप्यूटर पर आईए अब यहां पर आपको एक करने के बाद आपका नियागर एपने काल लगाएं और आपने फोन को ब्रक्ताट करें तो जैसा जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अपने फोन को डेटा केबल से कनेक्ट कर रहा हूं अब जैसे ही आप कनेक्ट करते हैं तो फिर यहां पर हाइशूट का जो एप्लिकेशन है वह खुद से आप कनेक्ट करते हो तो यहां पर आपको नोटिफिकेशन बार में जाना होगा और फिर यहां पर इस पर क्लिक किजिए चार्जिंग भाया यूसबी पर अब यहां पर ट्रांसफर फाइल्स को आपको सेलेक्ट कर लेना है तो फिर इसके बाद कुछी सेकंड में आपके फोन म आपके सिस्टम पर भी बोला जाता है तो अपे इसी कनफर्म कर दिए अब जैसे कि यहां पे कोड नहीं दिखता है तब ही आप ऐसा करें application को open करें तो हमें यहां पे इस code को enter कर देना होगा जैसा कि मैं अभी कर रहा हूँ और फिर इसके बाद आपको connect पे click करना होगा जैसे ही आप connect पे click अब यहां पे code डालने के बाद आप connect पे click करते हो और फिर आपको यहां पे एगरी करने का option मिलता है तो आप एगरी पे click किजिए फिर यहां पे आपको update को option मिलता है तो आप इस update पे click किजिए जैसे ही आप update पे click करते हो तो अगर आपका internet fast है तो यह जल्दी हो जाएगा otherwise checking में थोड़ा time ले सकता है अब जैसे ही आप ऐसा करते हो तो फिर यहां पे आप देख सकते हो कि इधर आपको नीचे में option मिलता है switch to other version छोटा सा अब आपको इस पे click करना है इस पे click करने के बाद आप देख सकते हो इधर developer और इधर earlier versions का option आपको आता है जहां पे LLD al 10 8.0.0.197 यानि की EMUI 8 है यह अब इसे अपने फोन पर इंस्टॉल करने के लिए आपको रिय स्टॉर पर क्लिक करना होगा लेकिन रिय स्टॉर पर क्लिक करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यह जो साइज है इस फाइल की वह है लगभग धाई जीबी तो आपके फोन में जो इंटरनेट है वो धाई जीबी तीन जीबी चार जीबी अगर ऐसे जादा नेट है तब ही आप ट्राइ करें अदर्वाइज बीच में अगर यह प्रोसेस रुका तो आपका फोन का सारा डेटा डिलिट हो जागा और फोन साइद ब्रिक कर सकते हो एक बात और मैं आपको बताना भूल गया था कि अगर आप इस मैथट से अपने फोन में अर्लियर वर्जिन को इंस्टाल करते हो यानि की डॉन ग्रेट करते हो अपने फोन को दिन आपकी फोन का सारा डेटा डिलिट हो जाएगा तो आप सबसे पहले उसे बैक आप 15 स्ट गाना पैस लिए रियर चोगे आको क्लिक करना हो लिए को दिन वाला होगा उदयर चेmon oraz चिएब औस अब यह जो फाइल है वह सबसे पहले डानलोड होगी फिर इंस्टाल होगी और फिर यहां पे द्थ Success कंप्लीट होता है तो आप आपको व्हारी चीज़ें blue blue दिखने लेगेंगी अभी gray color की दिख रही है तो वैसे अभी मैं इसे install नहीं करने वाला हूँ अपने phone पे क्यूंकि मेरे पास आज का data लगबग हतम होने वाला है तो आज मैं तो इसे नहीं करके दिखा सकता लेकिन मैं आपको process बताने वाला था सिरफ तो बता दिया आप लेने के लिए देखिए इसी application को अगर आप इस है application के अगर आप Home menu पर आते हो तो यहां पर आपको यह option मिलता है बैकप का तो जैसे ही आप backup पे click करते हो तो फिर backup पे click करने के बाद थोड़ा सा यहां पे time लगेगा इधर आपको select all को अप्स मिलता है अगर आप सारा लेना चाहते हो तो सेलेक्ट और करके यहां से बैक अप पे क्लिक करते हो तो यहां पे एक ऑप्शन आ रहा है डेटा फ्रॉम ट्विन एप्स कांट भी बैक अप जैसे कि आप से भी फिर आपको अप्शन मिलता है लेने का तो आप इस तरह से भी बैक अप ले सकते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई हो अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप किसी और टॉपिक वीडियो देखना चाहो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं